किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस समय पर फरवरी का आधा महीना समाप्त होने वाला है और इस समय पर कई क्षेत्रों में सरसों की कटाई शुरू हो चुकी है तो कुछ क्षेत्रों में लहसुन के खेत भी खाली हो गए हैं। तो किसान भाइयों, इस साल पानी की कोई कमी नहीं है, इसलिए आपको गर्मियों में खेत को खाली नहीं छोड़ना चाहिए। आप गर्मियों में भी कई प्रकार की फसलों की खेती करके कम दिनों में अच्छा मुनाफा कमा सकते हो और कुछ फसलें तो ऐसी होती हैं जिनसे आप साठ दिनों में ही बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी फसलों के बारे में बताने वाला हूं जिन फसलों की खेती आप गर्मियों में कर सकते हो और उन पांच फसलों से कम दिनों में कम लागत के साथ बहुत ही अच्छा मुनाफा मिलेगा। तो इस वीडियो में हम आगे विस्तार से बात करेंगे कि वह पांच फसलें कौन-कौन सी हैं जिनकी खेती आप गर्मियों में कर सकते हो। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, चलिए अब बात करते हैं कि हम गर्मियों में कौन-कौन सी फसलों की खेती कर सकते हैं। तो पहली फसल है तिल। बहुत ही कम किसान भाई ऐसे होते हैं जो तिल की खेती करते हैं, लेकिन आप 20 फरवरी से लेकर 5 मार्च के बीच में तिल की बुआई करके तिल का अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त कर सकते हो। तिल की फसल में कीट एवं रोगों का अटैक नाम मात्र का होता है और तिल के पौधे को ज़्यादा खाद की आवश्यकता भी नहीं होती है। कहने का मतलब यह है कि आप गर्मियों में बहुत ही कम दिनों में तिल की खेती करके कम दिनों में अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। दूसरी फसल है उड़द। उड़द की खेती खरीफ सीजन में ज़्यादातर की जाती है, लेकिन अगर आपके पास सिंचाई की पर्याप्त व्यवस्था है तो आप गर्मियों में भी उड़द की खेती करके अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हो। आप 1 मार्च से लेकर 20 मार्च के बीच में उड़द की बुआई कर सकते हो और गर्मियों में उड़द लगभग 60 से 70 दिनों में पककर तैयार हो जाती है और आप 5 से 6 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन आसानी से प्राप्त कर सकते हो। तो अगर आप गर्मियों में खेती करना चाहते हो तो उड़द की खेती भी एक अच्छा ऑप्शन है। तीसरी फसल है सोयाबीन। खरीफ सीजन के मौसम में मध्य प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र में सोयाबीन की खेती बहुत ही बड़े पैमाने पर की जाती है, लेकिन आप गर्मियों में भी सोयाबीन की खेती कर सकते हो। इस साल सोयाबीन का भाव भी बहुत अच्छा है, इसलिए सोयाबीन की खेती से इस साल मुनाफा भी अधिक प्राप्त होगा। आप 20 फरवरी से लेकर 20 मार्च के बीच में सोयाबीन की बुआई कर सकते हो। अगर उन्नत किस्मों के बारे में बात करें तो आप के डी एस सात सौ छब्बीस, सात सौ तिरपन और जे एस बीस चौंतीस जैसी वैरायटी की खेती गर्मियों में कर सकते हो।
खासकर के डी एस सात सौ छब्बीस वेराइटी का उत्पादन गर्मियों में भी बहुत अच्छा मिलता है। गर्मियों में सोयाबीन की सभी वैरायटियाँ 10 से 15 दिन जल्दी पक जाती हैं और प्रति एकड़ 7 से 8 क्विंटल सोयाबीन का उत्पादन आसानी से निकल जाता है। तो गर्मियों में सोयाबीन की खेती भी अच्छी कमाई का स्रोत है। चौथी फसल है मूंग। मूंग की फसल भी बिल्कुल उड़द की फसल के जैसे ही है। मूंग की खेती भी खरीफ सीजन के अलावा गर्मियों में भी कर सकते हो। मूंग की फसल में खाद की आवश्यकता बहुत ही कम होती है और मूंग की फसल 60 से पैंसठ दिनों में पूर्ण रूप से पककर तैयार हो जाती है। इसलिए आप मार्च महीने में मूंग की बुआई करके भी बहुत अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। और पांचवी फसल है मूंगफली। अगर फरवरी महीने में आपका खेत खाली हो जाता है तो मूंगफली की खेती करना सबसे बेस्ट ऑप्शन है। हमारे क्षेत्र के कई किसान भाई गर्मियों में मूंगफली की खेती करते हैं और बहुत ही अच्छा उत्पादन प्राप्त करते हैं। लेकिन अगर आप गर्मियों में मूंगफली की खेती करते हैं तो फिर आपको फरवरी में बुआई कर देना चाहिए, क्योंकि अगर आप लेट बुआई करेंगे तो फिर हार्वेस्टिंग के टाइम पर बारिश आने के वजह से मतलब नुकसान हो सकता है। इसलिए अगर आप बुआई करते हैं तो फरवरी महीने में ही करें, बाकी आप गर्मियों में भी मूंगफली की खेती करके अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हो। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने बात की कि आप गर्मियों में कौन-कौन सी फसलों की खेती करके अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। तो आपको वीडियो कैसा लगा और आप गर्मियों में कौन-कौन सी फसलों की खेती करते हो, कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।